LJP के बाद अब JDU के सभी सांसद प्रधानमंत्री Modi के शरण में जाएंगे। पिछले बार जब LJP में टूट हुई थी, आपने देखा था किस तरीके से LJP के पांच सांसद एनडीए में रह जाते हैं, वहीं एक सांसद अकेले चिराग पासवान अलग हो जाते हैं। लेकिन इस बार मामला कुछ बदला हुआ है। Bihar में चल रहे राजनीतिक गतिरोध के बीच एक तरफ जहां भाजपा और JDU के नेता आमने सामने हैं, खासतौर पे सरकार से बाहर जो लोग हैं, जो मंत्रिमंडल में शामिल नहीं हैं, वो लोग काफी आक्रामक रूप से JDU पर हमला कर रहे हैं और JDU के कई नेता भी भाजपा पर आक्रामक हैं। ऐसे में अब बड़ा सवाल यह है कि प्रधानमंत्री Modi के नेतृत्व में दिल्ली में सरकार चल रही है, JDU के लोग मंत्रिमंडल में शामिल हैं, तो एक तरफ विशेष राज्य के दर्जे को लेकर ललन सिंह ने मुहिम चलाई है और इस मुहिम को लेकर Bihar की सरकार पर भी खासा असर पड़ रहा है। लोगों का कहना यह भी है कि सरकार में कोई दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन जब पॉलिटिकल रूप से बातें चलती हैं और विरोध जारी किया जाता है तो कहीं ना कहीं सदन के अंदर भी इसका प्रमाण देखने को मिलता है। प्रमाण के रूप में राजीव प्रताप रूडी और ललन सिंह के बीच तीखी नोकझोंक आपको याद होगी। उसके बाद अब एक बार फिर से सुनील कुमार पिंटू JDU के सांसद हैं, उन्होंने कहा है कि हम लोग प्रधानमंत्री Modi से मुलाकात करने जाएंगे। गृह मंत्री से मुलाकात करके उन्होंने ज्ञापन सौंपा है Bihar को विशेष राज्य के दर्जे को लेकर। गृह मंत्री ने कहा है कि हम इसे प्रधानमंत्री Modi के पास फॉरवर्ड करेंगे, लेकिन अब प्रधानमंत्री Modi से समय मांगा गया है कि विशेष राज्य को दर्जे को लेकर हम लोग लगातार मांग कर रहे हैं। ऐसे में प्रधानमंत्री Modi से मिलकर JDU का तमाम सांसद हैं, JDU के जो तमाम सांसद हैं जो दिल्ली में हैं, वो सभी मुलाकात करेंगे और विशेष राज्य के दर्जे को लेकर बातचीत करेंगे। ऐसे में एक बार फिर से प्रधानमंत्री Modi के पास JDU के तमाम सांसद जाएंगे। तो बड़ा सवाल यही है कि विशेष राज्य के दर्जे को लेकर एक तरफ जहां भाजपा के नेता, Bihar भाजपा के नेता लगातार नकार रहे हैं और Bihar भाजपा और JDU लगातार आमने सामने हैं, वहीं दूसरी तरफ केंद्रीय मंत्रिमंडल से मुलाकात करने JDU के तमाम सांसद जाएंगे। ऐसे में मुलाकात का समय कब मिल पाता है प्रधानमंत्री से और उसके बाद प्रधानमंत्री के बाद क्या कुछ प्रक्रिया आती है, क्या कुछ प्रतिक्रिया आती है, ये बड़ा सवाल भी है। सबसे बड़ा सवाल तो ये है कि एक तरफ जहां Bihar में सरकार को लेकर चर्चा है, वहीं केंद्र में JDU के लोग भी, यानी JDU के सांसद आरसीपी सिंह भी शामिल है। हालांकि आरसीपी सिंह इस मुद्दे को लेकर जब JDU के तमाम सांसद जाएंगे तो वो जाएंगे या नहीं जाएंगे इसको लेकर संशय है, क्योंकि वो मंत्रालय में शामिल है और वो नहीं चाहेंगे कि इसको लेकर कोई भी विवाद हो। वहीं सुनील कुमार पिंटू ने जब कह दिया है तो ललन सिंह लगातार हमलावर हैं ही। ऐसे में सभी सांसद प्रधानमंत्री Modi से मुलाकात करेंगे। इससे पहले भी जातीय जनगणना के मुद्दे पर Bihar का एक प्रतिनिधि मंडल जा चुका है, सर्वदलीय बैठक के, बैठक की बातें भी कही जा रही थी, लेकिन सभी दलों के नेता प्रधानमंत्री मोदी से मुलाकात कर चुके हैं। देखना यह होगा कि इस मुलाकात के बाद क्या प्रतिक्रिया आती है, क्या प्रधानमंत्री इस मुद्दे को लेकर सोचते हैं, किस तरीके से प्रधानमंत्री इन बातों को लेकर बताते हैं और विशेष राज्य के दर्जे को लेकर क्या कुछ निकलता है। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।